है कि आज हर जगह प्रथम चरण का दौर का चुनाव हो रहा है और वोटों की बारिश हो रही है। इसमें युवाओं का बढ़ा चढ़ा मतदान जो दिखाई दे रहा है वो मत प्रतिशत काफ़ी बढ़ेगा और इस बार भाजपा की पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी।
हमारे छोटे भाई चौरसिया जी ने कहा कि इनका कहना सही है, इसलिए सही है कि ये उसी मोदी जी के झूठ में मिलाते हैं, लेकिन ऐसा ऐसा है नहीं ये ये बड़े दिल के साफ आदमी हैं और मजबूरी इनकी है कि ये इनको बोलना है।
लोग कहते थे हमारे देश में गरीबी है, लोगों तक अगर अन्न पहुंचाने का कोई काम किया नरेंद्र मोदी जी ने किया, लोगों तक गैस पहुंचाने का काम कोई किया तो नरेंद्र मोदी जी ने।
के पास पूरे संपूर्ण भोजन नहीं मिलते हैं मित्र। ऐसी सरकार से हम क्या अपेक्षा करेंगे? हमें इस इस सरकार से यह सवाल करना हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री जी से।
राशन तो मिल रहा है सबको ना, आप बता रहे हैं भोजन नहीं मिल रहा।
अरे भाई, हमें राशन नहीं चाहिए, हमें वो व्यवस्था दीजिए जिससे हम और लोगों को राशन दें।
मुलायम सिंह जी को बताते हैं, मुलायम सिंह जी ने यह दिया तो Azamgarh ने भी तो दस सीटें विधानसभा की जीत करके दी। उसके लिए आप यहाँ के किसी भी विधायक का एक भी बड़ा काम बता दीजिए, मैं आपका हर एक क्वेश्चन बता रहा हूँ। हकीकत
के साथ सौतेला व्यवहार किया है कि नहीं किया है? यही Azamgarh के दस विधायक, यही जब Azamgarh के दस विधायक जब अपना मुख्यमंत्री माननीय नेताजी जब मुख्यमंत्री हुआ करते थे और जब akhilesh yadav जी मुख्यमंत्री थे तो एक विकास की एक गंगा, यही दस विधायक विकास की गंगा बहाते थे।
ये जैसे कहे कि राशन जरूरी है, ये सही है, लेकिन एक फिल्मी डायलॉग आपने सुना होगा बीच में उसका चलता है कि पहले इनको हराम के खाने की आदत डालो, फिर जो है अंगूठा आराम से लगा देंगे।
जी। जी।
तो मेरे भाई आलोक जी, ऐसा मत आप कराओ कि।
2024 का चुनाव की सरगर्मियां बढ़ चुकी हैं। देश की सबसे वीआईपी और हाट सीटों में से एक Azamgarh सीट पर भी माहौल पूरी तरह से गर्म है। यहां तीनों पार्टियों ने अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं। भाजपा से जहां सांसद dinesh lal yadav nirahua एक बार फिर से मैदान में हैं, वहीं सपा ने धर्मेंद्र यादव को फिर से उतारा है और बसपा ने भीम राजभर जो पूर्व में प्रदेश अध्यक्ष रहे हैं उनको लड़ा रही है यहाँ से। और यहाँ की स्थानीय लोग हैं, यहाँ की जनता है, इनसे पूछते हैं कि इन तीनों की लड़ाई कैसी है और क्या है इन लोगों की उन प्रत्याशियों के बीच में राय। तो सबसे पहले आप शुरू करते हैं, आप अपना परिचय बताते हुए।
मेरा नाम आलोक कुमार चौरसिया है, मैं नगर पंचायत जीयनपुर का निवासी हूँ।
तो Azamgarh का माहौल किस तरीके से देख रहे हैं?
देखिए, Azamgarh का माहौल इस समय चुनावी सरगर्मियां अपने शबाब पर हैं, लेकिन यह जान लीजिए कि dinesh lal nirahua इस बार चुनाव पूर्ण बहुमत से जीतेंगे और भाजपा की पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी।
अच्छा, गुड्डू जमाली जो रहे हैं, पहले यहाँ से चुनाव लड़े थे बसपा से, इस बार वो सपा के साथ हैं, तो ऐसा नहीं है कि सपा का पलड़ा भारी लग रहा है?
देखिए, मैं तो ये कह सकता हूँ हंड्रेड परसेंट श्योर गारंटी के साथ कि आप अपने घर का एक परिवार का वोट आप इकट्ठा एक जगह नहीं करवा सकते, क्योंकि आज के उन्मुक्त भाव से लोग अपना मत मतदान के प्रति जागरूकता आई है और तमाम युवा अपने मर्जी को समझते हुए एक लोकमत में मत जहां पड़ना चाहिए वहां डालने के लिए उत्सुकता लोगों में दिखाई दे रही है। जैसा कि आज जान रहे हैं कि आज हर जगह प्रथम चरण का दौर का चुनाव हो रहा है और वोटों की बारिश हो रही है। इसमें युवाओं का बढ़ा चढ़ा मतदान जो दिखाई दे रहा है वो मत प्रतिशत काफ़ी बढ़ेगा और इस बार भाजपा की पूर्ण बहुमत की सरकार बनेगी।
आप कह रहे हैं युवा बहुत मतलब काफ़ी संख्या में भाजपा को वोट कर रहे हैं, तो अभी तमाम जो है पुलिस की वैकेंसियां आई थी, तमाम युवाओं के पेपर लीक हुए हैं, तमाम युवा जो है धरना प्रदर्शन कर रहे थे, तो किस तरीके से आपके साथ युवा हैं?
देखिए, युवा को हर एक चीज़ के मामले में आगे आना चाहिए और इसके लिए प्रधानमंत्री जी ने तमाम चीज़ें लोगों के लिए लॉन्च की हैं। जैसे उन्होंने लोगों को युवाओं के लिए नए अवसर प्रदान किए हैं, चाहे वो कई रूपों में है। जैसे कि आप अपना खुद का बिजनेस बनाइए, उसके लिए उन्होंने लोन को तरह तरह किस्तों के हिसाब से दिया हुआ है। आप अपना खुद का व्यवसाय करिए। उनका कहना है कि हम सबसे बड़ा हब बने, निर्माता बने, हम कहीं नौकरी के लिए सिर्फ लालायित न रहें, हम खुद नौकरी देने वाला बने। इसलिए युवाओं को जो तमाम टेक्नोलॉजिकल चीज़ें हैं नरेंद्र मोदी जी लेकर के आए, लोगों का विश्वास को जीते। इसीलिए इस बार भारतीय जनता पार्टी का सबसे बड़ा नारा है, मोदी की गारंटी देश की गारंटी।
जब आप बता रहे हैं कि युवाओं के लिए जो है वो सुविधा मिल रही है, लोन मिल रहा है, आपने कभी लिया है?
देखिए, हमने कई युवाओं को फॉर्म भरा है, कई युवाओं को मिला है और टैबलेट मिला है, लैपटॉप मिला है और फ़ोन मिला है। और इसके बाद कौशल विकास केंद्र पे आप चले जाइए, तमाम युवा आपको सीखते हुए मिल जाएंगे, नए कौशल सीखते हुए मिल जाएंगे। तो इस तरीके से आप देखिए को युवाओं का साथ नरेंद्र मोदी जी के साथ है और उनकी जो बातें हैं उनकी मोदी की गारंटी के नाम पर आज युवा उनके साथ खड़ा है समर्पित भाव से।
चलिए ठीक है, हमारे साथ कुछ और लोग हैं, इनसे बात करते हैं। सर, अपना परिचय बताइएगा।
नेहाल मेहदी, जीएनपुर।
तो इस बार जो 24 का चुनाव है वो इसे किस तरीके से देख रहे हैं?
देखिए, 2024 का चुनाव कई एंगल से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होने जा रहा है। देश की आवाम ने, देश की जनता ने आज से 10 साल पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर विश्वास जताया, उनके विज्ञापनों पर विश्वास जताया। बहुत हुई महंगाई की मार, अब की बार मोदी सरकार। बहुत हुआ भ्रष्टाचार, अब की बार मोदी सरकार। बहुत हुए पेट्रोल डीजल के दाम, अब की बार मोदी सरकार। इस प्रचार तंत्र में आकर देश की आवाम ने यकीन जताया और एक पूर्ण बहुमत की सरकार देने का काम किया।
लेकिन इस बार ये एक और नारा उसमें जोड़ दिए कि अब की बार 400 पार।
अब मैं बता रहा हूँ, मैं आपको बता रहा हूँ कि देश की आवाम, देश की जनता ने 10 साल अपना दिया इसी अंदाज, इसी इंतज़ार में कि अब पेट्रोल डीजल के दाम महंगे हो, कम होंगे, अब महंगाई कम होगी, अब नौकरियां मिलेगी, लेकिन आज 10 साल का एक अरसा गुजर गया, मोदी सरकार इन तीन चीज़ों को तमाम जो अपने वादे किए थे उसको देने में पूरी तरह से फेल रही। आज मोदी सरकार ने बहुत ही दावा किया था 2014 में कि हर साल हम दो करोड़ रोजगार देंगे और दो दो करोड़ रोजगार देने का जो वादा किया था उस पर कहीं ना कहीं जनता ने और युवाओं ने विश्वास जताया था। और 10 साल का कार्यकाल गुजर गया। 10 साल में अगर 2 करोड़ के युवा रोजगार के हिसाब से 10 साल में 20 करोड़ रोजगार अब तक नरेंद्र मोदी सरकार को युवाओं को समर्पित करना चाहिए था, जो कि नहीं हुआ। आज देश का युवा कहीं ना कहीं अपने को छला महसूस कर रहा है, ठगा महसूस कर रहा है। देश में 60 प्रतिशत युवाओं की आबादी है जो 30 साल से 35 साल और 40 साल और 45 साल, आज वो कहीं ना कहीं युवा अपनी डिग्रियां फाड़ रहे हैं और पलायन कर रहे हैं रोजगार न मिलने की वजह से। अफसोस की बात मुझे इस सरकार की सबसे ज़्यादा लगती है कि करोड़ों सरकारी वैकेंसियां रिक्त पड़ी हैं, खाली पड़ी हैं, लेकिन उस पर नौकरियां अलॉट नहीं की जा रही, नौकरियां दी नहीं जा रही है। और हमारे प्रधानमंत्री महोदय, देश की आवाम, देश की सरकार हमारे युवाओं को गाजा भेज रही है, इजराइल भेज रही है, जहां पे युद्ध चल रही है, और वार जोन में भेजने का काम कर रही है। और कहीं ना कहीं हमारे देश की मजबूर हैं वहां जाकर रोजी रोटी करने के, के करने के लिए।
लेकिन इन सब के बावजूद अभी ये जो एक बता रहे हैं कि बढ़ चढ़ के वोट कर रहा है भाजपा।
देखिए, चार किस किसी है का और है की वोटिंग शुरू और धीरे इस तरफ आपको आपको सारे आपके सवालों का जवाब धीरे धीरे स्वयं मिलता चला जाएगा। युवा नाराज है, अत्यंत नाराज है, देश का एक एक आवाम नाराज, एक एक नागरिक नाराज है इस सरकार से, इस तानाशाह सरकार से। मैं कहूंगा कि चार जून को आप स्वयं देख लीजिएगा कि नतीजा किसके फेवर में जा रहा है।
चलिए कुछ और लोग हैं उनसे बात करते हैं। सर पहले आप अपना परिचय बताइए।
सर, मेरा परिचय अनुराग यादव सूबेदार, मैं ग्राम सभा चंगईपुर का हूँ और एडवोकेट सगड़ी में प्रैक्टिस करता हूँ।
तो इस बार का जो चुनाव है उसे किस तरीके से दे रख रहे हैं जी? एक तरफ जो है एनडीए और भाजपा 400 पार का नारा दे रही है, वहीं इंडिया गठबंधन के साथ तमाम दल उसे रोकने की कवायद में जुटे हुए हैं।
सबसे पहले मैं आपके चैनल के माध्यम से आपको धन्यवाद देता हूं और ये बताना चाहता हूं कि पेपर लीक से युवा हैं परेशान। हर पेपर देखिए आपकी पेपर लीक हो रहा है। हमारे छोटे भाई चौरसिया जी ने कहा कि इनका कहना सही है, इसलिए सही है कि ये उसी मोदी जी के झूठ में मिलाते हैं, लेकिन ऐसा ऐसा है नहीं ये ये बड़े दिल के साफ आदमी हैं और मजबूरी इनकी है कि ये इनको बोलना है। तो इसलिए मैं अपने साथी से कहूँगा कि आप बाहर निकलिए, मार्केट से गाँव में जाइए, युवा कितना आक्रोशित है और बेरोजगार जो लड़के सड़क पे दौड़ते थे आज कोई दिखाई नहीं दे रहा है। गांव में आप जाइए, सड़क पे रोड पे चार बजे युवा दौड़ते थे, अग्निवीर के नाम से आपने युवाओं को छला है, इसका जवाब कौन देगा? इस गरीब मजलूम और जितने बेरोजगार पड़े हैं इस महंगाई की मार से आज आज गांव में जाइए, मैं कह रहा हूँ हंड्रेड परसेंट मैं गांव में रहता हूँ, सुबह निकलिए शाम को निकलिए, कम से कम आपको मिलेगा कि बीस तीस परसेंट लोगों के पास पूरे संपूर्ण भोजन नहीं मिलते हैं मित्र। ऐसी सरकार से हम क्या अपेक्षा करेंगे? हमें इस इस सरकार से यह सवाल करना हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री जी से।
राशन तो मिल रहा है सबको ना, आप बता रहे हैं भोजन नहीं मिल रहा।
अरे भाई, हमें राशन नहीं चाहिए, हमें वो व्यवस्था दीजिए जिससे हम और लोगों को राशन दें, नौकरी दें, रोजगार दें। पाँच किलो राशन दे के आपको बताइए कौन सा उससे पेट भर पाएंगे आप? न उसमें कोई चीज़ नहीं है। पाँच किलो राशन से कहो, आज के इस महंगाई में पाँच किलो राशन अगर आप निकाल लें तो उससे आपको एक लीटर पेट्रोल नहीं मिलेगा, आपकी सब्जी नहीं मिलेगी, आपको दाल नहीं मिलेगा। आप कैसी बात करते हैं सर? तो इन लोगों से बहुत ही सतर्क रहिए।
लोगों का पेट सरकार भर रही है। देखिए, मैं एक चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि आप अगर कह रहे हैं कि राशन नहीं चाहिए, मैं हकीकत बता रहा हूँ, आज जीवन के लिए सबसे जीवन पर्यंत उपयोगी वस्तु है राशन। लोग कहते थे हमारे देश में गरीबी है, लोगों तक अगर अन्न पहुंचाने का कोई काम किया नरेंद्र मोदी जी ने किया, लोगों तक गैस पहुंचाने का काम कोई किया तो नरेंद्र मोदी जी ने किया। महिलाओं को जब फूकते फूकते उनके मतलब बारिश हो गई, पा-, पानी भर गया और खाना नहीं पका पा रही थी, उनकी दिक्कत को दूर करने के लिए उज्ज्वला योजना उन्होंने दिया।
अच्छा, आप आप बता रहे हैं कि जो ये राशन मोदी जी ने सबको पहुंचाया, वो खाद्य सुरक्षा बिल कब पास हुआ था?
देखिए, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, आज हम azamgarh के निवासी हैं और azamgarh में हमने तीन मुख्यमंत्रियों को चुना था, ठीक। पहला राम नरेश यादव जी थे, दूसरा akhilesh yadav जी, तीसरे रहे मुलायम सिंह यादव जी भी रहे, हमारे सांसद के रूप में रहे हैं। लेकिन आज तक ले आप हमको बताइए कि azamgarh को पुरानी उपलब्धियों को छोड़ दीजिए, अगर पुरानी उपलब्धियों लोग बार-बार कहते हैं मुलायम सिंह जी ने ये दिया, मैं आपको बता रहा हूँ, मैं मुलायम सिंह जी को बताते हैं मुलायम सिंह जी ने यह दिया, तो azamgarh ने भी तो दस सीटें विधानसभा की जीत करके दी।
अभी azamgarh पर हम आएंगे।
उसके लिए आप यहाँ के किसी भी विधायक का एक भी बड़ा काम बता दीजिए, मैं आपका हर एक क्वेश्चन बता रहा हूँ। हकीकत यही है कि azamgarh को आप अपनी सरसरी निगाह से देखिए कि यहाँ पर चालीस पचास साल वर्षों से लगातार यहाँ पर भाजपा कभी नहीं जीत पाई, लेकिन आप यहाँ पर देखिए कि भाज-, भाजपा ने ही कई चीज़ों को सौगात सिर्फ एक साल में nirahua के माध्यम से दिया है।
और यहाँ पर तमाम लोगों को जो भी सुविधाएं मिल रही हैं नरेंद्र मोदी जी की, ऐसा नहीं है कि उनकी सरकार आई तो उन्होंने अंबेडकर पार्क बनवा दिया, अंबेडकर गांव बना दिया, इनकी सरकार आई इन्होंने लोहिया गांव बना दिया, इस तरीके से नहीं, उन्होंने गरीब को गरीब समझ करके।
चलिए वो azamgarh के लिए जो अभी आप azamgarh की बात किए उस पर कुछ बताना चाह रहे हैं।
देखिए, azamgarh जहां तक हमारे आलोक भाई ने कहा कि azamgarh में 10 सपा के विधायक हैं और 10 सपा विधायक के कोई एक बड़ा काम दिखा दीजिए। मैं आलोक भाई से ये सवाल करना चाहता हूं कि डबल इंजन की सरकार आपकी प्रदेश में योगी जी की सरकार है और दिल्ली में माननीय नरेंद्र मोदी की सरकार है। इस सरकार ने azamgarh के साथ, azamgarh के 10 सपा विधायकों के साथ सौतेला व्यवहार किया है कि नहीं किया है? यही azamgarh के 10 विधायक, यही जब azamgarh के 10 विधायक जब अपना मुख्यमंत्री माननीय नेताजी जब मुख्यमंत्री हुआ करते थे और जब akhilesh yadav जी मुख्यमंत्री थे तो एक विकास की एक गंगा, यही 10 विधायक विकास की गंगा बहाते थे।
यह सफेद गलत आरोप
कलेक्ट्रेट भवन का निर्माण azamgarh के में सपा सरकार में हुआ। कैफियत एक्सप्रेस चली है azamgarh से, वो सपा के सरकार में चली है। जितने काम हुए हैं जो azamgarh में आज दिखाई दे रहे हैं वो सपा के सरकार में हुआ। चूंकि इस बार सपा की सीट निकली और भाजपा की सीट न नहीं निकली, इसके वजह से प्रदेश सरकार azamgarh के साथ सौतेला व्यवहार कर रही है। अगर विधायक निधि से, विधायक निधि से, मैं विधायक निधि से जो विधायक निधि विधायकों को दी जाती है, विधायक निधि से जितने काम आसानी से हो सकते हैं वो हो रहे हैं।
नहीं, नहीं, ये गलत है, बिल्कुल गलत बात है। मैं इस बात का खंडन करता हूँ।
अगर इस बात का इनको अगर है तो वो सारे 10 के दसों विधायक के आरटीआई, आरटीआई मंगवा के उनका लेखा जोखा मंगवा लें कि पैसा कहाँ खर्चा हो रहा है।
मैं बता रहा हूँ,
अतिरिक्त पैसा एक भी नहीं सरकार ने दिया है, अतिरिक्त पैसे की जरूरत है यहाँ पे जिले में अतिरिक्त पैसे की जरूरत है, योजना के अंतर्गत पैसे की जरूरत है। जो विधायक निधि आ रही है वो सारे विधायक अपनी अपनी निधि का 100% जनता के बीच में खर्चा कर रहे हैं।
मैं इसके लिए बताना चाहूँगा।
ये, ये जैसे कहे कि राशन जरूरी है, ये सही है, लेकिन एक फिल्मी डायलॉग आपने सुना होगा बीच में उसका चलता है कि पहले इनको हराम के खाने की आदत डालो, फिर जो है अंगूठा आराम से लगा देंगे।
जी। जी।
तो मेरे भाई आलोक जी, ऐसा मत आप कराओ कि अंगूठा लगा दिया जा।
आज, आज देखिए,
मैं इसलिए मित्र मैं चाहूँगा कि आप ऐसी अपनी सरकार को ये समझाओ कि युवाओं के प्रति संवेदनशील हो और अच्छे से रोजगार दे।
देखिए, मैं इसके बारे में जवाब देना चाहूँगा।
एक सेकंड, देखिए अभी जो राशन की बात हो रही थी, मैंने उसमें एक क्वेश्चन बीच में पूछा था कि खाद्य सुरक्षा बिल, जो सा-, खाद्य सुरक्षा बिल उस समय कार-, कांग्रेस की गवर्नमेंट थी और उसी गवर्नमेंट में पास हुआ था और राशन पहले से मिल रहे थे। ये अलग बात है कि इस समय कुछ ज़्यादा लोगों को दिया जाने लगा। चलिए आप
मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, जो हमारे भाई साहब ने, निहाल मेहदी जी ने और अनुराग भाई जी ने एक इल्ज़ाम लगाया सरकार के ऊपर, सौतेला व्यवहार, इनका एक शब्द रहा। मैं उसके बारे में आपको स्पष्ट रूप से बता देना चाहता हूं कि देखिए, सौतेला व्यवहार का मतलब होता है कि कोई उस चीज़ के लायक हो और उसको वो चीज़ प्राप्त ना हो, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। Azamgarh में आप उठा करके देख लीजिए, 24 घंटे के अंदर लाइट की व्यवस्था सुचारू रूप से लोगों को मिल रही है।
अरे भैया हम लोग अभी बैठे अधिवक्ता भवन में कहीं लाइट नहीं है, पूरी लाइट कटी हुई है।
दूसरी चीज़ आप उठा करके देख लीजिए, यहाँ पर आप रेलवे स्टेशन पर चले जाइए, वहाँ नवीनीकरण का योजना का प्रकार चल रहा है।
लाइट पूरे तरह से अभी बैठे तो पंखा है, कोई लाइटें नहीं है।
अभी Nirahua जी आए और उन्होंने जीत दर्ज कराया अंतर्राष्ट्रीय स्टेशन बनवाने के लिए, हवाई अड्डा बनवाने के लिए उन्होंने लगातार प्रयास किया, तो हवाई अड्डे के लिए उन्होंने अपना जो भी दमखम था उसको लगाया और चालू कराया। और यहाँ पर देखिए उड़ान भी हो रही है। इसके बाद रेलवे स्टेशन
इस समय जहाज जा रही है वहाँ से।
मैं आपको
देखिए अभी फिलहाल कुछ दिनों के लिए आपको मालूम होगा दुर्घटना हो गया था।
इसी बात पे मैं, मैं उत्तर देना चाहता हूँ, मैं उत्तर देना चाहता हूँ।
मुलायम सिंह की देन है वो जो है एयरपोर्ट बना हुआ है
ये देखिए, चुनाव जैसे जैसे चुनाव की अधिसूचना जारी होने से पहले ये पब्लिक को, जनता को बेवकूफ़ बनाने के लिए इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की घोषणा कर दिया और इसका शुभारंभ कर दिया। मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बताना चाहता हूँ कि ये सिर्फ और सिर्फ एक चुनावी जुमला था, चुनावी मुद्दा था। इस पे, इस पे एट सी, सोलह सीटर फ्लाइट, सोलह सीटर फ्लाइट यहाँ से इन्होंने लखनऊ के लिए चालू किया एक प्राइवेट विमान कंपनी के द्वारा। आज जीएनपुर से Azamgarh ई रिक्शा जाता है, उसमें आठ लोग बैठ के जाते हैं, दस लोग बैठ के जाते हैं। और इन्होंने Azamgarh से हवाई यात्रा शुरू की सोलह सीटर फ्लाइट की, सोलह सीटर हवाई जहाज की, जिसका कोई मतलब नहीं है।
इतने बड़े जिले में।
आज Azamgarh एक मंडल है, Azamgarh मंडल में तीन जिले आते हैं। अगर आप बड़ी-बड़ी एयरलाइंस कंपनी से संपर्क करके, अब तक दो तीन ढाई तीन महीना हो गया शुभारंभ किए हुए, आपको बड़ी-बड़ी फ्लाइट की कंपनी से इंडिगो है, स्पाइस जेट है, विस्तारा है, इन सबों से आपको कांटेक्ट करके, एयर इंडिया है, आपको यहाँ के लाखों तादाद में लोग यहाँ के सऊदी, दुबई, कतर, बहरीन में रहते हैं। अगर आप ये सुविधा आप यहाँ से चालू कर देते तो मैं दो मिनट के लिए मान मान जाता कि इनका, इनका काम करने की नीयत थी। लेकिन इनको सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ चुनाव के लिए ये मुद्दा बनाना था। चुनाव के से पहले घोषणा ये करना था कि हमने फ्लाइट चालू कर दिया। चार दिन फ्लाइट चली, उसके बाद पांचवें दिन से फ्लाइट बंद हो गई।
देखिए मैं बताना चाहूँगा कि ये जो फ्लाइट की बात ही बता रहे हैं भाई साहब, इनका जो मैं इनको कहूँगा कि संयम रखें। कुछ समय बाद Nirahua जी फिर आने वाले हैं, मोदी जी फिर आने वाले हैं, और अगली बार में वह यह काम जो Nirahua जी ने कहा है कि अगली बार अगर मैं सांसद बनता हूं तो मैं पूर्ण रूप से इसको अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा का दर्जा दिलाऊंगा। दूसरी चीज़ मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूं कि Azamgarh जिला इतने लोगों को सपोर्ट किया, इतना वोट किया, लेकिन आज तक Azamgarh ज़िले के लिए करने के लिए पहले लोगों के विश्व के अंदर यही था कि Azamgarh के लोग दुर्दांत अपराधी होते हैं, एक आपराधिक छवि बनाई गई थी। लेकिन आज Azamgarh में स्कूल खुल रहे हैं, अटल आवास स्कूल खुला है, अभी आप देखें विश्वविद्यालय खुला है Azamgarh में। इस पर भी काम सरकार कर रही है। आगे आने वाले समय में हमारा भविष्य उज्जवल होगा, यहाँ के युवाओं को उज्जवल बनाया जाएगा। अभी देखिए संगीत महोत्सव का कार्यक्रम हुआ था, संगीत विद्यालय का भी आयोजन हुआ था। तो हमारे देश के युवा अब धीरे-धीरे बाहर निकलेंगे। अब कोई चीज़ अगर बिगड़ी हुई है तो उसको अचानक से नहीं बनाया जा सकता, बनाने का प्रयास अच्छा है।
दस साल का समय बहुत होता है, दस
अभी
अच्छा, एक बात बताइए, जैसे आप कह रहे थे कि वो फ्लाइट दो महीने पहले से चालू हुई है, अब बीच में रुक गई है, अब इसका एक मिनट कारण आपको नहीं पता है तो
साल का समय बहुत होता है। सोलह सीटर फ्लाइट।
कारण हमको मालूम है।
सुनिए,
देखिए अभी कुछ दिन पहले वहाँ पर दुर्घटनाग्रस्त हो गए। मैंने आपसे कहा कि दुर्घटना हो जाने की वजह से इस समय काम फिर से शुरू हो रहा है।
जिस समय उद्घाटन हुआ था उस समय वहाँ दस बीघा किसानों का की खड़ी फसल कटवा दी गई थी। इस समय फसल खाली हो गई थी, जब अभी नहीं चालू हुई तो अभी खाली थी, इस समय चालू करवा देते।
देखिए ऐसा है कि कहीं न कहीं निकलने के लिए कहीं से चलना पड़ता है। आपने कहा किसानों की फसल कटवा दी गई, यह एक बहुत बड़ा वाकया नहीं है, ये एक विकास की परि, परि, परिकथा है। देखिए आप कहीं ना कहीं से जब आपको कहीं पहुंचना है तो आपको कहीं न कहीं से निकलना पड़ेगा। जब आप कहीं से निकलेंगे तभी आप कहीं पहुंचेंगे, घर बैठे तो वहां पहुंच नहीं जाएंगे। इस तरीके से Azamgarh के विकास की जो पदयात्रा है अब धीरे-धीरे निकल रहा है। अभी हम लोग कुछ समय पहले लोग, कई लोगों के बीच में हम बैठे हुए थे, हम लोगों को यह जानकारी हुआ कि Azamgarh में मुलायम सिंह बहुत काम कराए थे। आदरणीय मुलायम सिंह के द्वारा Azamgarh को अंडरग्राउंड लाइन के लिए करीब 10 करोड़ रुपए पास हुए थे, आज भी ज़मीन में दबे हुए हैं, उस पर कार्य नहीं हो पाया। क्यों नहीं हो पाया, मैं यही पूछना चाहता हूँ। उसको कराना चाहिए था ना, उनके सपने को साकार करने का कार्य माननीय akhilesh yadav जी थे, उन्होंने वो चुनाव जीते थे, लोगों का विश्वास था, नए युवाओं का विश्वास था, लोगों के बीच में कभी नहीं आए। Azamgarh बता दीजिए आप, आप तो हमेशा चैनल के बीच में रहे हैं, लोगों के बीच में कभी आए? लेकिन डेढ़ साल में Nirahua ने एक एक गांव को, एक एक घर को पकड़ने का काम किया है, घर घर जाने का काम किया है। यही चीज लोग चाहते हैं कि हम जिसको सांसद चुने वो हमारे बीच में उपस्थित हो, हमारे दुख और सुख का भागी बने।
Nirahua जी का एक बयान वायरल हो रहा है बेरोजगारी को लेकर के, कह रहे हैं कि मोदी योगी जी ने तो जो है बच्चे ही नहीं पैदा किए, वो बेरोजगारी नहीं बढ़ा रहे हैं।
देखिए ऐसा है कि लोग किसी के बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश करते हैं और किसी के बयान को तोड़ मरोड़ कर पेश करना यह लोगों का पेशा है, यह राजनीतिक फंडा है।
ए, हमारे माननीय सांसद जी जो है वो इस तरह की बयानबाजी के लिए प्रसिद्ध हैं, अच्छी तरह से प्रसिद्ध हैं, जनता उनको अच्छी तरह से जानती है क्योंकि उनके मुंह में लगाम नहीं है। ये इस तरह की, ये पहला वाकया नहीं हुआ है, इस तरह की हमेशा कई बार उन्होंने अपनी बुद्धि का सबूत दिया है कि, कि कैसे मीडिया से बात किया जाती है और किस तरह का आरोप और प्रत्यारोप लगाया जाता है।
और रही जो इस आपके इस बयान की बात, ये बयान कहीं ना कहीं से भी तोड़ा और तोड़ और मरोड़ के लिए नहीं गया। इसकी 11 मिनट की पूरी क्लिप, 11 मिनट का पूरा इंटरव्यू जो पत्रकार महोदय ने जो इंटरव्यू लिया था, ये मौजूद है। अब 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 ये बताइए कि जो सांसद अपने मुख्यमंत्री, वो भी सन्यासी मुख्यमंत्री के खिलाफ ऐसा बोले, उसके लिए इस इस तरह का अपशब्द इस्तेमाल करे, आप उस सांसद से, उस प्रत्याशी से क्या उम्मीद रख सकते हैं कि आपको कितना सम्मान मिलेगा?
नहीं नहीं, ये गलत बातें हैं। देखिए आज का सोशल मीडिया।
आप आप।
जो हमारे भाई आलोक जी ने कहा है कि मुलायम सिंह के सपनों को साकार Azamgarh नहीं किया, Azamgarh के लोगों ने उनके सपनों को हमेशा और उनकी बातों पे बहुत गौर से ध्यान दिया है। जैसे कहा आलोक जी ने कि अंडरग्राउंड, ये पता कर ले हमारे मित्र हैं, कोई ऐसा गांव, कोई ऐसा बिजली का तार जो होगा जो अंडरग्राउंड आज के डेट में उनके सरकार में भी हो गया था। और दूसरी बात कहूँ, अखिले माननीय हमारे स्वर्गीय मुलायम सिंह यादव जी कहे कि मैं चाहता हूँ कि Azamgarh के लोग सुबह को अगर निकलते हैं तो लखनऊ का काम करके शाम को अपना खाना अपने घर में खाना खाए, और आज वह संभव है। ऐसे मित्र से मैं अपील करता हूं कि अपने माननीय मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री से ऐसा काम Azamgarh में करवाने का काम करें। धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ Azamgarh के कुछ लोग, अपने जो है चुनाव को लेकर, Azamgarh के प्रत्याशी को लेकर अपनी राय रखी। और अगली वीडियो में फिर हम हाजिर होंगे किसी दूसरी जगह से और कुछ लोगों की राय लेंगे। और तब तक देखते रहिए The Public Express का डिजिटल प्लेटफॉर्म। मैं हूं जितेंद्र यादव और मेरे साथ मेरे सहयोगी हैं इंद्रेश राणा।